जय गुरुदेव। अब हम vishwakarma Prakash ग्रंथ का प्रथम अध्याय, जिसका नाम भूमि लक्षण है, उसको देखने का प्रयास करेंगे। उसका प्रथम श्लोक है, जयति वरद मूर्तिर्मंगलम मंगलानाम, जयति सकल वंद्या भारती ब्रह्म रूपा जयति भुवन माता चिन्मयी मोक्ष रूपा दिशतु मम महेशो वाग्मय शब्द रूपम। ये प्रथम श्लोक है। वास्तुशास्त्र के सभी ग्रंथों में, और वैसे देखें तो वैदिक वांग्मय के सभी ग्रंथों में सबसे पहले मंगलाचरण किया जाता है। तो ये मंगलाचरण है, जयति वरद मूर्ति मंगलम मंगला नाम, जयति सकल वंद्या भारती ब्रह्म रूपा, दिशतु मम महेशो जयति भुवन माता चिन्मयी मोक्ष रूपा, दिशतु मम महेशो वाग्मय शब्द रूपम। ये जो मंगलाचरण है जो ग्रंथ के आरंभ में करते हैं, इसके पीछे दो उद्देश्य होते हैं। एक उद्देश्य होता है चित्त को शांत करना, स्थिर करना, और दूसरा उद्देश्य होता है कि जो ग्रंथकार है वो कैसा है, वो तो एक उपकरण की भांति कार्य करता है, अहंकार का समर्पण, ईगो का समर्पण। देखते हैं थोड़ा सा इसको कि प्रत्येक ग्रंथ के आरंभ में सबसे पहले मंगलाचरण किया जाता है। आज के समय में जैसे स्कूल्स होते हैं तो उसमें जब विद्यार्थी आता है तो सबसे पहले प्रार्थना करते हैं। प्रार्थना करने से, प्रेयर करने से, स्तुति करने से जो चित्त है, जो बहिर्मुख रहता है, वो एकाग्र होता है। और दूसरा जो बड़ा रहस्य है कि जो ग्रंथकार है वो अपनी सीमित अहमता इष्ट के चरणों में, गुरु के चरणों में, परमेश्वर के चरणों में समर्पित करता है कि मैं जो हूं वो तो एकमात्र केवल उपकरण ही हूं। सारा जो कार्य होगा, ग्रंथ की रचना आदि, वो ईश्वर की, गुरु की कृपा से होगा।
तो यहाँ कहते हैं, जयति वरद मूर्ति मंगलम मंगलान। सबसे पहले भगवान गणेश की स्तुति करते हैं कि जिनकी कि जिनकी ऐसी मूर्ति है जो मंगलों का मंगल करने वाली। फिर विद्या की देवी सरस्वती की वंदना करते हैं जयति सकल वंद्या भारती ब्रह्म रूपा हे भारती, हे ब्रह्मरूपा, आपकी जय हो। जयति भुवन माता चिन्मयी मोक्ष रूपा, चिन्मयी मोक्ष रूपा माता जी की जय हो। जो चिन्ह शक्ति है है ना? ईश्वर के क्या कहते हैं? सच्चिद आनंद सदा सतचित आनंद। तो जो चिन्मयी शक्ति है, जो कॉन्शियसनेस है, ऐसी चित्त शक्ति की वंदना करते हैं। दिशतु मम महेशो वाग्मय शब्द रूपम। हे महेश्वर, हे बड़े ईश्वर, हे भगवान शिव शंभु, दिशतु मम, आप मुझे ऐसी शक्ति प्रदान करो जिससे मैं अपने ज्ञान को, विचार को शब्द में अभिव्यक्त कर सकूं, ऐसी क्षमता प्रदान करो। तो ये हमने संक्षेप में मंगलाचरण देखा। सभी ग्रंथ के आरंभ में, विशेष रूप से वैदिक वांग्मय में मंगलाचरण की परंपरा है। मंगलाचरण से ही हमें परंपरा का ज्ञान होता है। जैसे ये जो ग्रंथ है, ये शंभु से आरंभ हुआ, इसकी हिंट अभी मिली, आगे श्लोक में और स्पष्ट होगा। और सीमित अहमता का समर्पण। दूसरा श्लोक है, आ ब्रह्म भुवनात् लोका गृहस्थाश्रम आश्रिताः यतः तस्मात् ग्रह आरंभ प्रवेश समयम हयहम। विश्वकर्मा जी कहते हैं कि ब्रह्म से लेकर भुवन तक जितने भी लोक हैं वे सब गृहस्थ आश्रम पर आश्रित हैं। इसका तात्पर्य क्या हुआ कि विभिन्न लोक हैं। ब्रह्म अर्थात अव्यक्त ऊर्जा, वो ऊर्जा, वो एनर्जी जो अभी किसी भी फॉर्म में, किसी भी रूप में मैनिफेस्ट नहीं हुई, अभिव्यक्त नहीं हुई, प्योर एनर्जी जो है, वहाँ से लेकर फुल्ली मैनिफेस्टेड एनर्जी तक जो ऊर्जा व्यक्त हो चुकी है पूरी तरह से, जितने भी लोक हैं वे सब किस पर आश्रित हैं? गृहस्थ आश्रम आश्रिता। आश्रम कितने हैं? आश्रम चार बताए गए। कौन कौन से आश्रम है चार? ब्रह्मचर्य है, गृहस्थ है, वानप्रस्थ है और संन्यास।
जैसे मनुष्य की आयु की कल्पना 100 वर्ष की की गई है, ज्योतिष शास्त्र में 120 वर्ष की की गई है। तो जो ऐसी कल्पना है तो जन्म से लेके 25 वर्ष तक ब्रह्मचर्य आश्रम कहा है, 25 के उपरांत विवाह के उपरांत उसके लिए गृहस्था गृहस्थाश्रम कहा गया है, घर में रहता है, पत्नी बच्चों का पालन करता है, माता पिता की देखभाल करता है। उसके पश्चात वानप्रस्थ आश्रम कहा गया है, 50 वर्ष के उपरांत 75 वर्ष तक कि व्यक्ति जो है वो वानप्रस्थ आश्रम का पालन करे, परिवार के संरक्षक के रूप में रहे, समाज की सेवा करे। और 75 वर्ष के उपरांत जो है वो संन्यास, गृहस्थ जीवन को छोड़कर, वानप्रस्थ जीवन को छोड़कर उत्तरोत्तर संन्यास धारण करे और संन्यास आश्रम का पालन करे। तो ये जो अन्य तीन आश्रम हैं गृहस्थ के अलावा, ब्रह्मचर्य, वानप्रस्थ और संन्यास, इसका पालन कौन करता है? गृहस्थ करता है। तो कहा है जितने भी लोक हैं, जितने भी आश्रम हैं, उन सबका जो पालन करता है वो गृहस्थ है, इसलिए गृहस्थ आश्रम बहुत उपयोगी है, सबसे महत्वपूर्ण बताया। शास्त्र में परंपरा है, जिस भी विद्या को उपदेश देते हैं उसके महत्व का प्रतिपादन करते हैं। यदि योग शास्त्र पढ़ाएँगे तो योग के महत्व का प्रतिपादन करेंगे, यदि आयुर्वेद का ज्ञान कराएँगे तो स्वस्थ व्यक्ति रहे इसके महत्व का प्रतिपादन करेंगे। और यहाँ चूंकि वास्तुशास्त्र का अध्ययन कर रहे हैं तो सबसे पहले गृहस्थ आश्रम की उपयोगिता पर प्रकाश डाला कि जो गृही है, जो घर में रहता है, उसका जो आश्रम है, वो जो व्यवस्था है, वो जो है धुरी है, वो अन्य तीन आश्रम उसी पर आधारित हैं, तो इसके महत्व को यहाँ बताया गया। अब शास्त्र की उपयोगिता के पश्चात उसकी परंपरा का उल्लेख करते हुए आरंभ करते हैं। प्रवक्ष्यामि अर्थात कथयामि मुनिश्रेष्ठा शृणुष्वैकाग्रमानसः यदुक्तं शंभुनां पूर्वं वास्तुशास्त्रं पुरातनम। और कैसा है? पराशर प्राह व्रदताय व्रदता तद प्राय प्राह च विश्वकर्मणे स विश्वकर्मा जगताम हिताय प्रोवाच्य शास्त्रम बहुभेदयुक्तम। परंपरा का वर्णन करते हुए कहते हैं, हे मुनि श्रेष्ठ, शृणुष्व एकाग्र मानसः, तुम एकाग्र चित्त होके इसको सुनो। यद उक्तम, ये कहा गया है, शंभु नाम पूर्वम, पूर्व में यह शंभु अर्थात भगवान शंकर द्वारा कहा गया है। ये जो वास्तुशास्त्र है जो कि प्राचीन है, ये प्रारंभ में शंभु ने कहा है। पाराशर प्राय वृद्धथाय, पाराशर ने, ऋषि पाराशर ने इस वास्तुशास्त्र को उसके उपरांत बृहद्रथ को कहा। बृहद्रथ ने इसे विश्वकर्मा जी से कहा और विश्वकर्मा जी इस बहुत सारे भेद से युक्त वास्तुशास्त्र को जगताम हिताय, जगत के हित के लिए कहते। तो दो बातें समझना है, एक तो परंपरा को जानना कि महादेव से आरंभ हुआ और महादेव से, पाराशर से, वृद्धता, वृद्ध, बृहद्रथ से विश्वकर्मा जी को प्राप्त हुआ, और अब आप इस गौरवशाली परंपरा से जुड़ने जा रहे हैं, इसका आप वहन करने जा रहे हैं, इसको आगे बढ़ाने जा रहे हैं, तो आप भी उसी परंपरा के हैं। तो आपको परंपरा का ज्ञान हो, मर्यादा का ज्ञान हो, आपका आचरण, आपका व्यवहार उस परंपरा के अनुकूल हो, क्योंकि अब इस परंपरा को आप आगे बढ़ाओगे। जो विश्वकर्मा जी ने जो परंपरा दी, अब उस परंपरा को आप आगे बढ़ाने वाले। और शास्त्र कैसा है? बहुभेद युक्त, ये बहुत सारे रहस्यों से भरा हुआ है। इसीलिए जब अन्य ग्रंथ को देखते हैं सम्रांगण सूत्रधार को, तो उसमें स्थपति लक्षण है, वास्तुशास्त्री के लक्षण है। तो कहा शास्त्र, कर्म, प्रज्ञा और शील। प्रज्ञावान हो, प्रज्ञावान होगा तो शास्त्र के जो रहस्य हैं उसका उद्घाटन कर पाएगा, उसको समझ पाएगा, उसको बता पाएगा, क्योंकि ये शास्त्र जो ये है बहुत सारे भेदों से युक्त है, रहस्यों से भरा हुआ है। कोई बात जहां बताना है हो सकता है उसे ना बताएं, और जहां न कहना हो वहां उसे पूरा खोल के रख दें। ये रहस्य, ये परंपरा है शास्त्र। जैसे वास्तुशास्त्र का अध्ययन करना है तो drawing room, bedroom, kitchen, garden, हो सकता है आपको उसका विस्तार से विवरण वास्तुशास्त्र के ग्रंथों में ना मिले, उसका वर्णन आपको रामायण में मिले, उसका वर्णन आपको महाभारत में मिले, ये संभव है। तो जब अन्य शास्त्रों का, विधाओं का भी आपको साथ में ज्ञान होगा तो वो विषय बहुत स्पष्ट हो, सहायक हो। और कैसा है? जगताम हिताय, जगत के हित के लिए कहा। अगले श्लोक में और देखें, पांचवें में, वास्तुशास्त्रम प्रवक्ष्यामि लोकानाम हित काम्यया।
लोगों के हित के लिए, भले के लिए मैं वास्तुशास्त्र की रचना करता हूं, कहता हूं। ये नहीं कहा कि पैसा कमाने के लिए वास्तुशास्त्र की रचना की, यह नहीं कहा कि लोगों को डराने के लिए, भयभीत करने के लिए वास्तुशास्त्र की रचना की, या कहा विश्वकर्मा जी ने। ये कहा कि लोकानाम हित काम्य, लोगों के हित के लिए, भले के लिए अब मैं इस वास्तुशास्त्र को कहता हूं कि लोग किस प्रकार के मकान में, आवास में निवास करें जिससे प्रकृति की पोषणकारी शक्तियां प्राप्त हो, जिससे वह उत्तरोत्तर विकास को प्राप्त हो, जिससे वो धर्म का पालन करते हुए अर्थ कमाए, धन कमाए और उससे कामनाओं की पूर्ति करे और मोक्ष को प्राप्त करे। चार पुरुषार्थ कहे गए, धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष। तो यह धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष को प्राप्त करने के लिए वास्तुशास्त्र की रचना की या विश्वकर्मा जी ने उसे कहा। पांचवें श्लोक के उपरांत छठवां श्लोक vastu पुरुष की उत्पत्ति से संबंधित है। छठवां, सातवां, आठवां, नवा, दसवां, ग्यारहवां श्लोक, ये जो है वो वास्तुशास्त्र की, vastu पुरुष की उत्पत्ति के संदर्भ में है। तो कहा, पुरा त्रेता युगे हय आसीन महाभूतम व्यवस्थितम स्वाप्यमानम शरीरेण सकलम भुवनम ततः। प्राचीन समय में, पुरा त्रेता युगे, त्रेता युग में हय आसीन महाभूतम व्यवस्थितम, एक महाभूत व्यवस्थित हुआ, उपस्थित हुआ, स्वाप्यमानम शरीरेण सकलम भुवनम तथा, उसने अपने शरीर से संपूर्ण भुवन को आच्छादित कर दिया या सारे भुवन में वह व्याप्त हो गया। vastu पुरुष की उत्पत्ति का वर्णन है कि प्राचीन समय में त्रेता युग में, युग जो है वो चार होते हैं, सतयुग, त्रेता युग, द्वापर युग और कलयुग, चार युग। काल की अवधि है। ज्योतिष शास्त्र के जो ग्रंथ हैं, सूर्य सिद्धांत आदि, उसमें इनके समय का निर्धारण किया है, बताया है। यहां कहा कि ये चार युग हैं, सतयुग, त्रेता, द्वापर और कलयुग, अभी कलयुग चल रहा है। तो vastu पुरुष की उत्पत्ति त्रेता युग में हुई, सतयुग में नहीं हुई।
सतयुग में मनुष्य की चेतना एकदम निर्मल थी, सतोगुणी थी, गुणातीत रहता था। और सतोगुणी या गुणातीत चेतना में रहने वालों को vastu दोष या ज्योतिष का दोष नहीं लगता। vastu का एक ग्रंथ है सम्रांगण सूत्रधार, उसका अध्याय छह है सह देवाधिकार कथा या भुवन कथा, कि देवता और मनुष्य साथ साथ रहते थे, स्वर्ग में चले जाते थे, देवता के समान ही मनुष्य भी थे, जो इच्छा करते थे वो पूरी हो जाती थी। एक ही ऋतु थी वसंत, एक ही तिथि कहो या चंद्रमा कहो वो पूर्ण रहता था, सदैव युवा रहते थे, तमाम प्रकार के भोग विलास आनंद में अपना समय व्यतीत करते थे, जो इच्छा करते थे वो पूरी हो जाती। फिर काल के वशीभूत होके मनुष्यों में जब चेतना रजोगुण होने लगी, रजोगुण प्रधान होने लगी, तो vastu दोष लगना, फिर वो जो उसकी संकल्प शक्ति थी वो क्षीण हो गई, कमजोर हो गई और बहुत सारे द्वंद्व आ गए और घर की आवश्यकता महसूस हुई। भवन जन्म कथा, सहदेवाधिकार कथा, ये सम्रांगण सूत्रधार में विस्तार से दिया है। तात्पर्य क्या है कि जब चेतना रजोगुण प्रधान होने लगी, सत्वगुण कम होने लगा, गुणातीत मनुष्य कम रहने लगा, तो vastu दोष लगे। यहां भी उसी बात को इंगित करते हैं कि पुरा त्रेता युग, प्राचीन समय में त्रेता युग में, सतयुग में नहीं कहा, तो vastu पुरुष की उत्पत्ति त्रेता युग में हुई। यहां से हम vastu दोष दूर करने का बड़ा सशक्त उपाय भी ढूंढ सकते हैं, निकाल सकते हैं, इंटरप्रेट कर सकते हैं। क्या है वो? कि मनुष्य अपनी चेतना को सतोगुणी बना ले, गुणातीत बना ले। निस्त्रय गुण भव अर्जुन, अर्जुन जो है वो तो निस्त्रय गुण हो जा, गुणातीत हो जा, ये जो द्वंद्व है इससे ऊपर निकल जा, तो क्या होगा? vastu दोष नहीं लगेगा। तो यहां भी उसी बात को कहते हैं कि त्रेता युग में vastu पुरुष की उत्पत्ति हुई। और क्या कहा? उसने सवन संपूर्ण भुवन को, सकल भुवन को आच्छादित कर दिया, व्याप्त हो गया।
अर्थात vastu का जो क्षेत्र है वो अणुरणीयान महतो महियान, सब जगह उसका क्षेत्र, छोटे से छोटे पार्टिकल से लेके अणु से लेके पूरा जो ब्रह्मांड है वो vastu के क्षेत्र में आता है, इतना उसका स्कोप है, क्षेत्र है। और क्या क्या कहा? ततस्ते भयमापन्ना ब्रह्मणाम शरणम ययुः। इस प्रकार से जब देखा तो भयमापन्न देवता जो थे वह आश्चर्य को प्राप्त हुए और भयभीत होके इंद्र के साथ ब्रह्मा जी की शरण में गए। जब वो vastu पुरुष उत्पन्न हुआ, कथानक है तो इस कथानक में क्या बताया कि एक बहुत बड़ा vastu पुरुष उत्पन्न हुआ, संपूर्ण भुवन को आच्छादित कर दिया, व्याप्त हो गया। ऐसा देखकर सब जो देवता थे वो भयभीत हुए और इंद्र के साथ ब्रह्मा जी की शरण में गए। तो यहाँ क्या समझना है अपने को? देखो, देवता शब्द दिव धातु से बना। देवता के लिए सुर और दानवों के लिए असुर शब्द का प्रयोग करते हैं। सुर अर्थात रिदम, सुर का एक अर्थ रिदम भी होता है। तो जो प्रकृति के साथ लय में है, तादात्म्य में है, रिदम में है, उन शक्तियों को क्या कहा? सुर कहा, देवता कहा। और जो प्रकृति के साथ लय में नहीं है, ताल में नहीं है, रिदम में नहीं है, उन शक्तियों को क्या कहा? असुर कहा। और दूसरा क्या इंटरप्रेट होता है यहाँ पर कि देवता जो है वो अपने मालिक, देवताओं का स्वामी देवेश इंद्र, उसके साथ कहाँ गए? ब्रह्मा जी की शरण में। तो संकट के समय में क्या करना? एकत्रित होना, इकट्ठा रहना और एक को नेतृत्व देना, और जो उस विषय का ज्ञाता हो, ज्ञानी हो, उसके पास जाना, उससे मार्गदर्शन प्राप्त करना, यह वर्णन मिलता है। तो अब ब्रह्मा जी के पास गए, है ना, और उनसे क्या कहा? भूत भावन भूतेश महद, महद यानी बहुत बड़ा, महद भयम उपस्थितम, क्व यास्य यामा क्व गच्छामो वयम लोक पितामह। हे भूतों को उत्पन्न करने वाले भूत भावन, हे भूतों के स्वामी भूतेश, बड़ा भय उपस्थित हुआ है। हे लोक के पितामह, हम सब कहाँ जाएँ और किधर जाएँ?
ऐसा देवताओं जी ने, देवताओं ने इंद्र के साथ ब्रह्मा जी से कहा। मा कुर्वन्तु भयम देवा विग्रहीतान महाबलम निपात्य अधोमुख भूमौ निर्विशंका भविष्यथ। उसके पश्चात ब्रह्मा जी ने उनसे कहा कि तुम डरो मत, उस महाबली को पकड़कर भूमि के नीचे की ओर मुख करके गिरा दो तो शंका से रहित हो जाओगे। ततस्ते क्रोध संतृप्ते गृहीत्वा तम महाबलम विनिक्षिप्तम अधोवक्त्रम स्थिता तत्र, तत्रैव ते सुरा। देवताओं ने उस महाबली को मिलके भूमि के नीचे की तरफ़ गिरा दिया और उसके ऊपर वो सब देवता बैठ गए। तो अभी तक जो देखा, इसमें vastu पुरुष की उत्पत्ति का वर्णन है। देवताओं ने उसको अधोमुख गिराकर उसके ऊपर बैठ गए। देवता शब्द देव धातु से बना है, जिसका अर्थ प्रकाश या ऊर्जा है। विभिन्न देवता विभिन्न प्रकार की ऊर्जाओं को व्यक्त करते हैं और जो देवता जिस भाग पर बैठा, वो उस प्रकार की ऊर्जा को गवर्न करता है। तो अभी जो समझना है उत्पत्ति में कि vastu पुरुष की उत्पत्ति त्रेता युग में हुई तो यदि व्यक्ति अपनी चेतना को रजोगुण और तमोगुण प्रधान रखता है तो सारे vastu दोष लगेंगे। चेतना का स्तर बढ़ा दे, सत्वगुण में, गुणातीत में चला जाए तो vastu दोष नहीं लगते। तो आज हमने मंगलाचरण देखा, परंपरा देखी और vastu की, vastu पुरुष की उत्पत्ति के कुछ प्रारंभिक श्लोक देखे। इसी बात को आगे अगले पाठ में कंटिन्यू करेंगे कि वो कब उत्पन्न हुआ इत्यादि। हरि ओम शांति शांति शांति।